गुड मॉर्णिंगे फिंट्स पंस अगें यह प्यारा सा एक कोश्ट्म जी दिखाई दिया तो मैंने कहा इसको बना आप से सेर करूं तो विच्छ थोड़ा सा वीडियो यह मॉर्णिंग का समय है वीडियो थोड़ा मेरा ही लिए कोई वात नहीं है एकदम ओरीजिनल चीजे आपके पास पहुंचनी चाहिए तो इस इस को अगर आप ध्यान से देखे ना डिस इस वेरी गुड़ डाइगराम और इस डाइगराम को देखेंगे डाइगराम को देखके बिल्कुल नर्वस नहीं होना है बिल्कुल आप ही के लेवल तक जो आप को एक्जामिनेशन हॉल में जो फील होगा उसी अधार पर में सब बातें बोल रहा हूं अचाना कि अगर यह डियागराम देखोगे ना तो समझ मेंने आगे क्या है कैसे करना है बिल्कुल ढड़ जाओगे लेकिं ध्यांस देखो इस डाइगराम में नीचे दो क्या मार्क के हुए GDP का चिन दिया कलर भी अलग दिया हुए है आपके जाम जो में पेपर होगा तो उसमें यह कलर तो नहीं दिखाए देगा तो हो सकता है वहां पर डॉटेड लाइन के रूप में दिया हो कुछ अलग तरीके दिया होगा तो खैर आप इसको नीचे पढ़नेंगे इसके बाद क्या लिखा वह हमारा इंप्लाइमेंट का इंप्लाइमेंट नीचे है और उपर तो चित्र भी बहुत कुछ कहते हैं चित्रों की भी एक कहानी होती है तो इसी कोशन को हम अगर हम देखे तो मैं इसको अगर थियूरी में भी कोशन पुछा जाता तो इस कोशन को पुछाता है क्या तब GDP का जो growth हो रहा था क्या उसके साथ ये employment generation जो हो रहा था वो दोनों match करता है इस तरीके से question long answer question six master question में पुछा जा सकता था ठीक है तो इसमें आप देख लो अगर आप किसी business की अर्थवेश्था को समझने का economy को समझने का अगर आप काम करते हो तो GDP और employment दोनों GDP तो growth quantity aspect की बात करता है लेकिन employment अगर generation साथ साथ होता है तो यह क्या करता है कि हमारे welfare की बात करता है employment पतलब है कि लोगों के पास purchasing power होगी इसके बाद उसके जो फाइदे होता है वो अलग वह कहाने फर्स प्लान होता है 51-56 और 2012 तक की जो कहानी देवी है 2010 तक देखें तो इसमें इस पूरे प्लेड में हमारा GDP हाई रहा लेकिन GDP और इसके बीच का जो डिफरेंस यह काफी बड़ा सबसे कम जो दिखाए था है 96166 के पास और और अन एवरेज अगर हम देखें इसके अम एवरेज को निकाले से प्लस 4.2 प्लस इसतर करके हम देखें या ऑन एवरेज भी देखें तो मैक्सिम में फोर से ज्यादा तर समय यह फोर से उपर ही रहा है इतने सालों में अगर फिप्टी से निकाले और दो जाल दस तक निकाले तो इसमें मतलब मैक्सिम यह फोर से तो और बेजिस मूफ बिट्मिन दा फोर एंड सेवन की बीच में यह मूव करता रहा है जबकि हम जीडीपी देखें यह कर रहे रहे वह कम रहा है तो इस वजह स कि हम यह कर सकते हैं कि कि इन्डियन एकॉनोमिंग हम लोगों गोगों को जो मिला वो ज़्यादा मातला में गोट्स एंट सर्विसिस का प्रडॉक्शन ज्यादा हुआ और इंप्लाइमेंट भी जनरेशन हुआ लेकि त्टीक है और इसको हम कहते हैं कि इस तरह के हम जो ग्र ही है इसको हम jobless growth की अवस्था इस डियाग्राम को हम एक प्यारा सानाम दे सकते हैं jobless growth को यह डियाग्राम इंडिकेट करता है तो इस तरीके से आपको explain कर देना है ठीक है अगर आप इस term का मार्स सुर्य इमार्स होता है बेटा थैंक यू